एक्टर अक्षय कुमार और एक्ट्रेस Manushi Chillar की फिल्म Prithviraj रिलीज से पहले ही मुश्किल में आ गई है। कई दिनों से फिल्म के टाइटल को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे थे, जिस पर दिल्ली हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। दिल्ली हाईकोर्ट ने सोमवार को अक्षय कुमार और Manushi Chillar अभिनीत फिल्म Prithviraj के नाम को संशोधित करने की मांग वाली याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। अक्षय कुमार और Manushi Chillar की फिल्म Prithviraj सिनेमाघरों में दस्तक देने से पहले ही अपने टाइटल को लेकर सवालों के घेरे में आ गई थी। फिल्म के टाइटल को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट पर इसका फैसला छोड़ा गया था और मामले में विचार करने का आग्रह किया गया था, लेकिन हाईकोर्ट ने याचिका पर विचार करने से साफ-साफ इनकार कर दिया है। मुख्य न्यायाधीश डीएन पटेल और न्यायमूर्ति नीना बंसल कृष्णा की पीठ ने कहा कि वो जनहित याचिका को लागत के साथ खारिज करना चाहती है, जिसके बाद याचिकाकर्ता के वकील ने याचिका वापस लेने की अनुमति मांगी। अदालत ने याचिकाकर्ता को बिना शर्त याचिका वापस लेने की अनुमति दे दी है। मामले में याचिकाकर्ता राष्ट्रीय प्रवासी परिषद के वकील ने प्रस्तुत किया कि सम्राट Prithviraj एक महान सम्राट थे और फिल्म का टाइटल केवल Prithviraj रखने से जनता की भावनाओं को ठेस पहुंचती है और इसे अधिक सम्मानजनक होना चाहिए। याचिका में सुझाव दिया गया कि फिल्म का नाम महान सम्राट Prithviraj चौहान के रूप में रखा जाना चाहिए। इसने दावा किया कि सम्मानजनक उपसर्गों के बिना महान योद्धा के नाम का उपयोग करना सिनेमेटोग्राफ अधिनियम के विपरीत है। इस फिल्म को महान योद्धा राजा Prithviraj चौहान की बायोपिक कहा जाता है और कहानी उनके नेतृत्व में तराइन की पहली लड़ाई के इर्द गिर्द घूमती है। अक्षय और मानुषी की यह फिल्म 10 जून 2022 को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है, जिसे हिंदी, तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।